उसी प्रकार से नरेंद्र भाई मोदी जी ने निर्वहन किया और आज ऐसा काम किया जिसके चलते हमको आशा है कि पर्वत पुरुष दशरथ मांझी को भी न्याय मिलेगा और फिर डॉक्टर श्री कृष्ण जी को भी न्याय मिलेगा। चाणक्य हैं bihar के और अपनी कुर्सी बचाने के लिए वो हर कदम को उठाने के लिए वो तैयार रहे।
नमस्कार, आप News4Nation देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ वंदना। हमारे साथ बात करने के लिए हैं bihar के पूर्व मुख्यमंत्री Jitanram Manjhi। सबसे पहले तो आपका जो मांग था, शुरू से मांग रहा है कि जितने भी ऐसे व्यक्ति रहे हैं जो महान हस्तियों में से जिनकी गिनती होती है, वैसे लोगों को जो है भारत रत्न मिला जाए, उन्हें सम्मान मिला जाए। और इसी क्रम में जननायक कर्पूरी ठाकुर को जो है भारत रत्न देने का ऐलान केंद्र सरकार के द्वारा किया गया है।
देखिए, इसके लिए हम आपको धन्यवाद देते हैं कि आप एक ऐसे पत्रकार मिले जो ये एक्सेप्ट करते हैं कि हम यहाँ के महानुभावों को भारत रत्न देने के लिए कार्यरत रहे हैं और प्रयासरत रहे हैं। और नहीं तो प्राय मेरी बात नहीं छपती है। कुछ लोग अपने आप कह रहे हैं कि कोई दस बरस से है, कोई छत्तीस बरस से है, कोई कुछ बरस से है, लेकिन ये बात मैं नहीं कहता। लेकिन ये बात सही है कि जब कभी मेरे दिल में बात आती है तो bihar में तीन विभूति हैं जिनके बारे में भारत रत्न की उपाधि मिले, मैं सोचता रहा हूँ और इसके लिए काम भी करता रहा हूँ। और ये बात सही है कि सबसे पहले हम जब मुख्यमंत्री थे तो पर्वत पुरुष दशरथ मांझी जी के गांव गहलौर में उनके जन्म स्थान पर एक महोत्सव कायम करने की बात किया था। महोत्सव अभी भी चालू है और उसी समय नीतीश कुमार मुख्यमंत्री दूसरा बार हुए अच्छा सोलह में तो गए थे, तो वहाँ हमने मांग किया था कि माननीय मुख्यमंत्री जी, हमारे दशरथ बाबा को आप भारत रत्न की उपाधि के लिए प्रयास करें। तो उन्होंने कहा था कि हम दशरथ बाबा को ही नहीं, हम बाबा दशरथ मांझी जी को, डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह को और लोकनायक कर्पूरी ठाकुर जी को भारत रत्न की उपाधि दी जाए, इसके लिए रिकमेंड कर दिया है, ऐसा उन्होंने कहा था। और उसके बाद लौ लगी हमको कि बात ठीक कहना है, अगर ऐसा किए हैं तो हम कई एक बार भारत के जो नेता हैं उनसे भी मिले। और रिसेंटली जो करीब करीब एक अप्रैल को हम भारत के राष्ट्रपति जी से मिले। उसके पहले मांगा था समय भारत के राष्ट्रपति या भारत के प्रधानमंत्री से, इसलिए कि गया के ग्यारह लोग पैदल यात्रा किया था इसी मांग के लिए कि दशरथ बाबा को भारत रत्न की उपाधि दी जाए और छप्पन दिन में 31 मार्च को वो पहुँच गए थे दिल्ली। हम भी पहुँचे दिल्ली और राष्ट्रपति जी से मुलाकात एक तारीख को ही, यानी एक अप्रैल को हुई। एक अप्रैल को महामहिम से हम लोगों ने बात किया कि दशरथ मांझी को श्रम में जायते के तर्ज पर और मान्यता देते हुए उनको दिया जाए, चूँकि चौबीस, बाईस वर्ष, चौबीस छः महीना इत्यादि में उन लोगों ने गहलौर घाटी को काट दिया, जो संसार का एक अलभ्य कार्य उन्होंने किया है। और दूसरी बात है कि हमारे राज्य में कर्पूरी ठाकुर भी एक सामाजिक न्याय के प्रणेता माने जाते हैं और गरीबों को और कमज़ोर लोगों को उन्होंने एक बल दिया है और इतना तक वो बल दिया कि कहा गया कि अगर हिंसा रोकना है तो प्रति हिंसा भी करने में नहीं आदमी को बाज आना चाहिए। इसलिए उन्होंने कहा था कि गरीबों को जिन पर अत्याचार होता है उनको फ्री लाइसेंस शस्त्र अस्त्र का दीजिए ताकि वो अपना प्रोटेक्शन दे सकें। तो ऐसे आदमी को भी भारत रत्न की उपाधि मिलनी चाहिए। और फिर डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह के बारे में भी हमने कहा था कि वो भी bihar के लिए, bihar का सृजनहार कहा जाए उनको तो कोई कम न होगा। उन्होंने bihar को, अछूतों को आगे करने के लिए जब देवघर में मंदिर में प्रवेश नहीं था तो उन्होंने देवघर में मंदिर में प्रवेश कराया अछूतों को। ज़मींदारी उन्मूलन में अहम भूमिका अदा की और उसके बाद bihar में जितने भी आज कल कारखाने लगे हुए हैं सब उन्हीं का then था। तो bihar के निर्माण में उनसे बड़ा किसी का हाथ नहीं रहा। तो इन तीनों पुरुषों को आप भारत रत्न की उपाधि देने के लिए आदेश दें, ऐसा उनसे आग्रह किया था। फिर प्रधानमंत्री से समय मांगा था तो प्रधानमंत्री नहीं मिले और उन्होंने निर्देश दिया था अमित शाह जी से, गृह मंत्री से, कि मांझी जी और उनकी टीम से आप मिल लीजिए। तो तेरह अप्रैल को उन्होंने मिलने का काम किया 2023 को और वहाँ पर हम लोग पाँच आदमी के साथ गए। वहाँ भी वही बात की चर्चा किया जो महामहिम राष्ट्रपति जी के साथ किया था। तो अब हम समझते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी जी के नज़रों में या उनके सूचना में अनेक तरह से बात गई, जिसमें हमारी भी बात रही है। और आज हम बहुत आभार व्यक्त करते हैं कि एक व्यक्ति को ही सही और सही समय पर उनको भारत रत्न की उपाधि दी है, चूँकि आज उनका सौवां जन्म दिवस है। तो शताब्दी जन्म दिवस एक बहुत बड़ी बात होती है। ऐसे समय में बड़ी चीज़ और बड़ी उनको उपहार देना चाहिए। और इस बात को सोचते हुए नरेंद्र भाई मोदी जी ने आज लोकनायक जयप्रकाश इनको जननायक कर्पूरी ठाकुर जी को भारत रत्न की उपाधि देने का काम किया। इसके लिए उनको बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं। और आशा बनी है कि जहाँ मोदी हैं वहाँ गारंटी है। तो जब एक बात की गारंटी हो गई कि कर्पूरी ठाकुर जी को भारत रत्न की उपाधि मिल गई, बाईस बाईस तारीख को रामलला का प्राण प्रतिष्ठा हो गई, तो कर्पूरी ठाकुर जी के बाद हम समझते हैं दशरथ पुरुष, दशरथ मांझी जी को जो पर्वत पुरुष कहे जाते हैं, उनको भी भारत रत्न की उपाधि मिलेगी और डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह को भी भारत रत्न की उपाधि मिलेगी। हम समय की प्रतीक्षा कर रहे हैं, आशा ही नहीं वरन पूर्ण विश्वास है कि इन तीनों महानुभावों को जो एगो को मिल गई उपाधि, दोनों वंचित नहीं रहेंगे और नरेंद्र मोदी जी हैं तो गारंटी है।
आप मुख्यमंत्री पद पर भी रहें और नीतीश कुमार के साथ भी रहें, लालू प्रसाद यादव की राजनीति को भी बहुत करीब से आप देखते हैं, सब जननायक कर्पूरी ठाकुर के ही पुरोधा मानते हैं।
देखिए, कहने को तो बहुत लोग कोई कहते हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि अगर पुरोधा मानते तो दस वर्षों तक यूपीए में कदावर नेता के रूप में हमारे लालू प्रसाद जी रहे। और आपको याद होगा कि जिस समय राबड़ी देवी जी की सरकार ख़त्म हो गई थी और कोर्ट ने आदेश दिया कि नहीं, उनकी सरकार ख़त्म नहीं होनी चाहिए, तो राष्ट्रपति जी के हस्ताक्षर की आवश्यकता थी और राष्ट्रपति उस समय रूस में थे, तो भी रातों रात आदमी फाइल गई और उनसे दस्तखत कराया गया और कर्पूरी जी राबड़ी देवी मुख्यमंत्री के रूप में पदस्थापित हुई। इतना महत्व था, इतना प्रभावशाली थे लालू प्रसाद जी। अगर वो चाहते तो उस समय कर्पूरी ठाकुर जी को भारत रत्न की उपाधि दे सकते थे, लेकिन कर्पूरी ठाकुर जी को भारत रत्न की उपाधि वो देना नहीं चाहते थे। आज भले वो कह दें कि बहुत हम काम कर रहे हैं या किया है, लेकिन इसी से साबित होता है कि जब हमारे हाथ में ताकत है, हम कुछ नहीं करेंगे तो फिर क्यों कहेंगे कि हाँ साहब हम करना चाहते थे। इसलिए कम से कम लालू प्रसाद जी की बात पर हमको विश्वास नहीं जाता कि वो सोचते होंगे कि कर्पूरी ठाकुर जी को भारत रत्न की उपाधि हो। और ये हर दृष्टिकोण से हम तो समझते हैं नरेंद्र भाई मोदी जी ने एक मिथ्यक तोड़ा है। मिथ्यक ये तोड़ा है कि जो शेड्यूल कास्ट के लोग और पिछड़े लोग समझते थे कि भाजपा उनके खिलाफ है, वो आज सामने है। और सामने ये है, एक तो कि हमारे कर्पूरी ठाकुर जी को उन्होंने दे दिया भारत रत्न की उपाधि। दूसरी आप देखते हैं कि रामलला का जो प्राण प्रतिष्ठा हुआ तो वहाँ का जो एरोड्रम हुआ, महर्षि वाल्मीकि एरोड्रम का नाम रखा गया। मैं पहले से कहा करता था कि तुलसीकृत रामायण है तो तुलसी जी को हम लोग मानते हैं, रामचरित मानस को मानते हैं, लेकिन वाल्मीकि जी को नहीं कोई मानते हैं। इसलिए कि रामायण लिखा उन्होंने तो काल क्या कारण है? हमको लगता है ये बात प्रधानमंत्री को लगी होगी। इसके चलते आज देखिए कि वाल्मीकि महर्षि राम को उन्होंने उजागर कर दिया, सब कोई जानने लगे वाल्मीकि महर्षि क्या थे। और रोज़ जाएंगे तो नाम लिया जाएगा, कहाँ जा रहे हैं भाई, तो महर्षि वाल्मीकि एयरपोर्ट से अयोध्या जा रहे हैं, ये भी उन्होंने किया। फिर गिद्धराज जटायु का नाम भूल वो लोग गए थे, आज गिद्धराज जटायु का भी उन्होंने जिस प्रकार से वहाँ पर वेंटिलेशन किया, ये साबित होता है कि सचमुच में राम के भक्त हमारे नरेंद्र भाई मोदी जी हैं, जो राम न्याय के प्रतीक माने जाते थे, जात पात से ऊपर उठ कर के बात करते थे, वही धार्मिक होते हुए भी राजधर्म को निभाते थे। उसी प्रकार से नरेंद्र भाई मोदी जी ने निर्वहन किया और आज ऐसा काम किया जिसके चलते हमको आशा है कि पर्वत पुरुष दशरथ मांझी को भी न्याय धर्म को निभाते थे, उसी प्रकार से नरेंद्र भाई मोदी जी ने निर्वहन किया और आज ऐसा काम किया जिसके चलते हमको आशा है कि पर्वत पुरुष दशरथ मांझी को भी न्याय मिलेगा और फिर डॉक्टर श्री कृष्ण जी को भी न्याय मिलेगा।
एक, एक सवाल, एक सवाल है कि नीतीश कुमार को लेकर के कई तरह की चर्चा चल रही है और आपसे बेहतर तो नीतीश कुमार को कोई नहीं जान सकता है, कोई नहीं। ये दोस्ती और खटास तो ये बस तो थोड़ा बहुत सुर्खियों में ही चलता है, लेकिन वो दोस्ती में कभी भी रार नहीं आप लोगों का रहा। नीतीश कुमार को लेकर के क्या आपका सहयोग बन रहा है? लग रहा है कि फिर से वापसी हो रही है क्या एनडीए में?
देखिए, जब एक बार पलटू राम का उपाधि उन्होंने को प्राप्त कर लिया और देने वाले उनके बड़े भाई लालू जी हैं, तो फिर पलटी मार न दें इसके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता है। तो आज हम इस आधार पर भी बोलते हैं कि हमारे नीतीश बाबू किसी भी परिस्थिति में मुख्यमंत्री पद नहीं छोड़ने वाले हैं और लालू जी किसी भी परिस्थिति में तेजस्वी प्रसाद को मुख्यमंत्री बनाना चाहते हैं। ये दोनों छत्तीस का रिश्ता है, ये रिश्ता कहाँ जा कर के टूटेगी इसका कहा नहीं जा सकता है। इस आधार पर हमको लगता है कि नीतीश कुमार चाणक्य हैं bihar के और अपनी कुर्सी बचाने के लिए वो हर कदम को उठाने के लिए वो तैयार रहेंगे, ऐसा मैं मानता हूँ।
तो फिर कैसे फिर बात बनेगी? बीजेपी में भी तो मुख्यमंत्री, तो फिर क्या लग रहा है?
अब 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 वो हाइपोथेटिकल क्वेश्चन आगे की बात है, लेकिन वो कुछ न कुछ अपनी प्रक्रिया लोग अपना करके अपना कदम बढ़ाएँगे।
लेकिन तो एक संभावना कब बन रही है सर?
अभी ये नहीं कहेंगे, ये तो कह रहे हैं जन जन नहीं नहीं, जनवरी को जनवरी पाक महीना है।
आज 22 तारीख हो गया,
आप देखा कि बाईस तारीख से शुरू हुआ है सारा काम। बाईस तारीख को प्राण प्रतिष्ठा हुआ, तेईस तारीख को आ, क्या कहते हैं, भारत रत्न की उपाधि दी गई जननायक को। तो इसी तरह से देखते चलिए इकतीस तक कुछ न कुछ होगा, खेला होगा।
31 तक के फाइनल हो जाएगा, खेला हो जाएगा। तो देखिए ये Jitanram Manjhi ने जो दावा किया है ये कोई आ, आ, हल्की बात नहीं है, क्योंकि इन्होंने अगर ऐसा कुछ कहा है तो इस बात में सच्चाई है, तभी इन्होंने कहा कि 22 तारीख से जो शुरुआत हुआ है पाक महीने का और 31 तारीख जो है बीत नहीं पाएगा, इसी दौरान जो है bihar में बड़ा खेला होने वाला है। तो जो भी अपडेट होगा News4Nation आप तक जरूर साझा करेगा। सहयोगी नरोत्तम के साथ News4Nation Patna.